सिवान में करी 50 लाख मूले का शुराब जबत हुआ है ट्रॉक में जोकर के बोरी में चुबा कर शुराब लाई जा रही थी चाला गिरफतार हुआ है पंजाब सी ये शुराब लाई जा रही थी मेरवा थानाशित्र के गुठनी मोड के समीप मेरवा पुलस ने कारवाई करते वे एक बरी जो है वो जानकारी मिल रही है तो सिवान से खबर कड़ी पचास लाख मोले का शुराब जब्त हुआ ट्रक में जोकर के बोरी में छिपा कर लाई जा रही शुराब की बरी खेप को पुलस ने पकड़ा है पुलस ने शुराब के साथ चालक को भी गिरफतार किया है रंजन हमारे साथ जुड़ चुक है नि रंजन एक बड़ी कामियाभी कह सकते हैं शुराब जब्त किया गया है कारवाई भी हो रही है ट्रक के जो चालक है उसकी गिरफतारी हुई है क्या कुछ पूरा मामला देखे वर्वसी बहुत बड़ी खेप इसे कहा सकता है पचास लाग करीब पचास लाग के जो बीदेशी सराव है वो उसको जब किया है लगातार अगर बात कर लें बिहार में जिस तरह सरावबंदी है और सरावबंदी को कायम करने के लिए पुलिस भी तत्वर रहती है औ लगभग पचास लाग के सराव को जब किया है वहीं चालक को गिरफटार किया है चालक से गिरफटार करने के बाद उससे पुस्टाच की जा रही है रात बर ठाने में उसे हाज़त में बंद करके पुस्टाच किया गया है कि आखिर सराव कहा ले जा रहा है थे बिहार में क पुष्टाज की जारी रिखार चुश्य झारी बहुत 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 शुक्रियां में थबाम जान का दो उलिए तो करीब 15 लागा शुराब जब्त हुआ है पुलस में कारवाई कर ये चाला को गिरफतार के लिए पूशतास की जा रही है झाल झाल